इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Mucomix Tablet लंग की विभिन्न बीमारियों जैसे कि ब्रोंकाइटिस, अस्थमा और एम्फाइसेमा में म्यूकस के स्राव को कम करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। Mucomix Tablet को भोजन के साथ या इसके बिना लिया जा सकता है, लेकिन इसका अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए इसे एक नियत समय पर लें। इसे डॉक्टर की सलाह अनुसार लिया जाना चाहिए। Dose और कितनी बार आपको इसकी ज़रूरत है, यह इस बात पर निर्भर करते हैं कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं। आपका डॉक्टर यह तय करेगा कि आपको अपने लक्षणों में सुधार करने के लिए कितनी आवश्यकता है। टैबलेट को एक गिलास पानी में घोलें और इसे तुरंत पिएं। जिस अवधि तक इसे आपके लिए निर्धारित किया गया है, तब तक इस दवा को लें। इस दवा के सबसे आम Side effects में बुखार, मतली, उल्टी और दाने शामिल हैं। अगर आप इनसे परेशान हैं या स्थिति गंभीर होती जा रही है तो अपने डॉक्टर को बताएं। उन्हें कम करने या रोकने के तरीके हो सकते हैं। आमतौर पर इस दवा से इलाज के दौरान बहुत सारे फ्लूइड पीने की सलाह दी जाती है। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको अस्थमा है तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं, क्योंकि इस दवा को लेते समय नज़दीकी निगरानी की ज़रूरत होती है। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। अगर आप गर्भवती हैं, गर्भधारण करने की योजना बना रही हैं या स्तनपान कराती हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।